सब्सक्राइब कीजिए Techno Rohit यूट्यूब चैनल को और साथ में बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि 2020 में वो सैमसंग के कौन से स्मार्टफोन है जिसको आप लोगों को बाय नहीं करना है। तो अगर आप लोग 2020 में कोई सैमसंग का स्मार्टफोन लेने का सोच रहे थे तो आप लोग इन स्मार्टफोन्स को बाय मत कीजिए, आप लोगों का पैसा कहीं ना कहीं वेस्ट हो जाएगा। इसलिए आप लोग इन स्मार्टफोन को बाय मत कीजिएगा, क्योंकि उसी प्राइस कैटेगरी में सैमसंग के और नए स्मार्टफोन आने वाले हैं और लॉन्च होंगे, और अभी भी उस प्राइस कैटेगरी में सैमसंग के नए एम सीरीज और ए सीरीज के स्मार्टफोन मिलते हैं। तो आज मैं आप लोगों को सैमसंग के ए सीरीज और सैमसंग के एम सीरीज के कुछ एक ऐसे स्मार्टफोन के बारे में बताऊँगा जो आप लोगों को 2020 में बाय नहीं करना चाहिए। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आप लोग चैनल में पहली बार आए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा ताकि उन तक ये वीडियो पहुंच जाए, और अगर वो लोग नए स्मार्टफोन लेने का सोच रहे थे तो उनको भी पता चल जाए कि उनको कौन सा स्मार्टफोन 2020 में सैमसंग का बाय करना चाहिए। सबसे पहले बात करेंगे सैमसंग के एम सीरीज में, तो मैं आप लोगों को एक भी सैमसंग के एम सीरीज का स्मार्टफोन रिकमेंड नहीं करूंगा जो 2019 में लॉन्च हुआ है। तो जो तो 2019 में जितने भी सैमसंग के एम सीरीज में सैमसंग ने अपने स्मार्टफोन को लॉन्च किया, चाहे वो सैमसंग का M ten, M twenty, M thirty और एम थर्टी एस या फिर एम फोर्टी, इन सभी स्मार्टफोन को आपको बाय नहीं करना चाहिए, क्योंकि उसी प्राइस कैटेगरी में सैमसंग के नए एम सीरीज के स्मार्टफोन अवेलेबल है, जो कि सैमसंग का M twenty one, M thirty one. तो आप लोगों को इन स्मार्टफोन को बाय करना चाहिए, ना कि आपको 2019 के एम सीरीज के स्मार्टफोन को बाय करना चाहिए। क्योंकि अगर आप लोग कंपेयर करेंगे तो सैमसंग एक तो सैमसंग के ए सीरीज को ज़्यादा अपडेट देता है अगर उसे आप लोग सैमसंग के एम सीरीज से कंपेयर करेंगे, और आपका एम सीरीज जितना पुराना होगा उतना आपको अपडेट का चांस यहाँ पर कम रहेगा। तो इसलिए आप लोग 2019 के किसी भी एम सीरीज को बाय मत कीजिएगा। अगर ए सीरीज़ की बात करूँ तो सैमसंग ने 2019 के अंदर अपने ए सीरीज़ के अंदर काफ़ी ज़्यादा नए स्मार्टफोन्स को लॉन्च किया, काफ़ी ज़्यादा नए स्मार्टफोन से काफ़ी ज़्यादा नए फीचर फीचर्स आपको मिल रहा है। तो सबसे पहला स्मार्टफोन मैं आप लोगों का रिकमेंड नहीं करूंगा जो 2019 में सैमसंग ने लॉन्च किया था, Samsung Galaxy A eighty. Samsung Galaxy A eighty Samsung का पहला मिड रेंज स्मार्टफोन था जिसमें आपको रोटेटिंग कैमरा का सेटअप मिलता था। ये पहला स्मार्टफोन था जिसमें आप लोगों को सैमसंग का रोटेटिंग कैमरा का सेटअप मिल रहा था। लेकिन जो प्राइसिंग था वो काफ़ी ज़्यादा है और आज के टाइम में भी आपको सैमसंग का ए एट्टी लगभग चालीस हज़ार के प्राइस कैटेगरी में मिलता है। तो चालीस हज़ार में सैमसंग गैलेक्सी ए एट्टी आप लोग बाय मत कीजिए, उससे अच्छा आप लोग सैमसंग गैलेक्सी एस टेन लाइट यहाँ पर बाय कर सकते हैं मेरे अकॉर्डिंग। तो 2019 में सैमसंग के ए सीरीज का जो सेकेंड हाफ था, यानी कि फर्स्ट हाफ में सैमसंग ने जितने भी स्मार्टफोन को लॉन्च किया सैमसंग अपने ए सीरीज में, चाहे वो सैमसंग का A fifty, A thirty, A seventy, A twenty, तो इन स्मार्टफोन्स को आपको बाय नहीं करना है। तो आप लोग इनको बाय मत कीजिए क्योंकि इनमें ऑलरेडी एक मेजर अपडेट अपडेट मिल चुका है। आप लोगों को बाय करना है दो हज़ार उन्नीस के Samsung Galaxy A fifty S, A seventy S, तो इन स्मार्टफोन को आपको बाय करना है। सैमसंग के पुराने ए सीरीज को भी आप लोग बाय मत कीजिए क्योंकि देखिए आज के टाइम में अगर आप लोग कोई भी स्मार्टफोन बाय करेंगे तो एटलीस्ट आप लोग एक साल तो उस स्मार्टफोन को इस्तेमाल करेंगे। और सैमसंग अपने लेटेस्ट स्मार्टफोन को ही मिड रेंज स्मार्टफोन को ज़्यादा अपडेट देता है अगर उसे आप लोग कंपेयर करेंगे पुराने स्मार्टफोन से तो। तो इसलिए आप लोग लेटेस्ट स्मार्टफोन लीजिए, जितना हो सके उतना नए स्मार्टफोन लीजिए, क्योंकि आज के टाइम में हर एक दो मंथ में, तीन मंथ में सैमसंग या फिर हर एक कंपनी अपने स्मार्टफोन का सक्सेसर यहाँ पर लॉन्च कर देता है। इसलिए मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा कि कोई भी स्मार्टफोन आप लोग बाय करेंगे तो एटलीस्ट वो छः महीना ही पुराना हो। सिर्फ सैमसंग ही नहीं बल्कि आप कोई भी कंपनी का स्मार्टफोन अगर बाय करेंगे तो आप लोग ये देख लीजिए कि वो स्मार्टफोन कब लॉन्च हुआ था। अगर छः महीने से ज़्यादा वो पुराना स्मार्टफोन है तो उसे आप लोग बाय मत कीजिएगा, क्योंकि आज के टाइम में स्मार्टफोन की कमी है नहीं और हर कंपनी अपने स्मार्टफोन दो तीन मंथ में ही लॉन्च करे जा रहा है। तो इसलिए आपको नए स्मार्टफोन बाय करना चाहिए अगर आप पुराने स्मार्टफोन का लेने का सोच रहे थे तो। तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा कि सैमसंग के दो हज़ार उन्नीस के कोई भी एम सीरीज के स्मार्टफोन को बाय मत कीजिए। दो हज़ार उन्नीस के सैमसंग के ए सीरीज को सिर्फ ए फिफ्टी एस और ए सेवेंटी एस मेरी तरफ से आप लोगों के लिए रिकमेंड रहेगा कि आप लोग इन्हीं स्मार्टफोन को बाय कीजिए, क्योंकि फ़ोन अच्छे हैं, फ़ोन का फीचर्स भी काफ़ी अच्छा है। और दो हज़ार बीस में तो जितने भी स्मार्टफोन लॉन्च हुआ है उन सभी के लिए मैं एक अलग डेडिकेट वीडियो बनाऊंगा कि आपको कौन सा स्मार्टफोन दो हज़ार बीस में बाय करना चाहिए, तो वो वीडियो भी आप लोग जरूर देखिएगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल में पहली बार आए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.